Add 7.056 plus 605.7 plus 5.67। तो हमें यहाँ पर इन तीनों नंबर्स को आपस में जोड़ना है और किन्हीं भी नंबर्स को जोड़ने के लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उनके सभी सेम प्लेसेस को एक साथ लिखें, उन्हें हम एक साथ एक सीध में अलाइन कर लें। तो चलिए इन तीनों को भी हम इसी तरीके से लिख लेते हैं। हमारा पहला नंबर है 7.056 और इसके बाद है 605.7। तो हम पहले अपने decimal को यहाँ लिख लेंगे और इसके बाद हमारे लेफ्ट में है 605, हमारे पास है 605, ये 5 है वंस की प्लेस पे, जिसे हमने यहाँ अपने इस वंस की प्लेस के नीचे लिख लिया है। और यहाँ decimal में हमारे पास है 7 और इसके बाद है हमारे पास 5.67। तो फिर हम अपना decimal पहले लिख लेंगे और फिर यहाँ पर है 5.6 और 7। तो अब हमें जोड़ना है यहाँ पर इन तीनों नंबर्स को आपस में। तो इन्हें जोड़ने के लिए हम इनके सबसे छोटी प्लेस वैल्यू से शुरुआत करेंगे। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारी सबसे छोटी प्लेस वैल्यू है थाउजेंड्स की प्लेस वैल्यू। यहाँ पर हमारे पास है सिक्स थाउजेंड्स, लेकिन यहाँ इन दोनों नंबर्स में थाउजेंड्स की प्लेस पर हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो एक तरीका तो ये है कि हम अपने इस सिक्स को यहाँ पर नीचे एज it is उतार लें, यहाँ पर हमारा सिक्स आ जाएगा। या फिर हम इसे ऐसे सोच सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर है सेवन टेंस और सेवन टेंस ये बराबर होता है सेवन हंड्रेड थाउजेंड्स के, यानी कि हम इस नंबर में हंड्रेड्स और थाउजेंड्स की प्लेस पर ज़ीरो डाल सकते हैं। यहाँ पर इस नंबर में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है। इसी तरीके से सिक्सटी सेवन हंड्रेड्स का मतलब है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी थाउजेंड्स। तो अगर हम यहाँ पर एक ज़ीरो डाल लेते हैं तो हमारे इस नंबर पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो अब हम यहाँ से अपनी थाउजेंड्स की प्लेस को ऐड कर सकते हैं। तो six thousands plus zero thousands plus zero thousands ये सिक्स थाउजेंड्स के ही बराबर होता है, जिसे हमने पहले यहाँ लिख लिया है। तो इसके बाद हम अपने हंड्रेड्स की प्लेस को जोड़ लेते हैं। तो five hundreds plus zero hundreds plus seven hundreds ये होता है ट्वेल्व हंड्रेड्स के बराबर। तो ट्वेल्व हंड्रेड्स में हम टू को यहाँ लिख सकते हैं, हम अपने टू हंड्रेड्स को यहाँ लिख लेंगे और बाकी बचे हुए टेन हंड्रेड्स को हम रीग्रुप कर देंगे अपने टेंस में। टेन हंड्रेड्स बराबर होता है वन टेंस के, तो हम यहाँ पर टेंस की प्लेस में वन को कैरी कर देंगे और अब हम अपने टेंस की प्लेसेस को जोड़ लेंगे। तो यहाँ से वन प्लस सेवन होता है एट और एट प्लस सिक्स ये होता है फोर्टीन के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास कुल फोर्टीन टेंस हैं और फोर्टीन टेंस में भी हम अपने फोर को यहाँ लिख लेंगे, अपने फोर टेंस को हम यहाँ लिख लेंगे और बाकी बचे हुए टेन टेंस को रीग्रुप कर देंगे वंस में। टेन टेंस वन वंस के बराबर होते हैं, तो यहाँ पर हमारा वन आ जाएगा और ये वन हमें मिला है अपने टेन टेंस को रीग्रुप करके वंस में।
तो अब हम अपनी वंस की प्लेसेस को जोड़ लेते हैं। तो वन प्लस सेवन होता है eight, eight plus five thirteen और थर्टीन प्लस फाइव ये होता है एटीन के बराबर। तो हमारे पास कुल एटीन वंस हैं और एटीन वंस को हम ten ones plus eight ones लिख सकते हैं। तो मैं अपने एट वंस को यहाँ लिख लूँगी और अपने टेन वंस को मैं रीग्रुप कर दूंगी टेंस की प्लेस में। तो टेन वंस बराबर होता है वन टेंस के। तो हमारा जो टेन वंस है या फिर वन टेंस, इसे हमने यहाँ पर कैरी कर लिया है। तो अब हम अपने टेंस की प्लेस को जोड़ लेते हैं। तो वन प्लस ज़ीरो ये हमारा वन के ही बराबर होता है। तो यहाँ से हमारे पास आ जाता है वन टेंस। इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास हंड्रेड्स की प्लेस में है सिक्स और यहाँ से हम इस सिक्स को नीचे उतार सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हमारे पास और कोई डिजिट तो है नहीं। तो यहाँ पर हमने अपने सभी डिजिट्स को तो जोड़ लिया है, लेकिन अभी भी ये पूरा नहीं है क्योंकि हमने अपने decimal पॉइंट को अभी तक नहीं उतारा है। तो हम इन decimal पॉइंट्स की सीध में अपना decimal पॉइंट रख लेंगे और ये हो गया हमारा आंसर और हमने इसे सॉल्व कर लिया है। तो हम कह सकते हैं कि इन तीनों का सम ये बराबर होता है 618.426 या फिर 618 एंड 426 थाउजेंड्स के।